हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कक्षा सात की वर्कशीट नंबर 38, जो कि 13 दिसंबर 2021 की वर्कशीट है और आज का विषय है गणित। और आज जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है ज्यामिति, प्रायोगिक ज्यामिति त्रिभुज की रचना। तो बेसिकली हमें त्रिभुज की रचना करना सीखना है इस वर्कशीट में। तो किसी तल में एक बंद आकृति जिसकी तीन भुजाएँ तथा तीन कोण होते हैं उसको हम त्रिभुज कहते हैं। एक त्रिभुज के तीनों अंत अंतः कोणों का योग कितना होता है? तो 180 डिग्री होता है। भुजाओं और कोणों के आधार पर त्रिभुजों का वर्गीकरण लिखिए। तो बच्चों, त्रिभुज को हम तीन आ, तीन आ, भाग में डिवाइड कर सकते हैं, भुजाओं के आधार पर भी और कोणों के आधार पर भी। कोण के आधार पर आपने पढ़ा होगा, न्यून कोण होता है, अधिक कोण होता है और समकोण होता है। भुजाओं के आधार पर भी हम देखें तो विषम बाहु, समद्विबाहु और समबाहु, ये तीन तीन प्रकार होते हैं। तो इसमें हमें ये समझना है कि अगर हम किसी भी त्रिभुज को बनाना चाहते हैं तो उसके लिए हमें क्या-क्या ज़रूरत होती है। तो वैसे तो त्रिभुज में तीन भुजाएं और तीन कोण होते हैं, पर अगर हमें सिर्फ तीन भुजाएं दे रखी हैं तो हम कोण बना सकते हैं। दो भुजाएं और एक कोण दे रखा है तो भी हम त्रिभुज की रचना कर सकते हैं, और कोई दो कोण और एक भुजा दे रखी है तभी भी हम त्रिभुज की रचना कर सकते हैं। और अगर समकोण त्रिभुज है तो मतलब एक कोण तो 90 डिग्री हो गया, इसके अलावा कर्ण और कोई एक भुजा हमें दे रखा है तो भी हम इस त्रिभुज को बना सकते हैं। कैसे बनाएंगे, चलिए इसके द्वारा समझते हैं। यहाँ पे एक उदाहरण दे रखा है। एक त्रिभुज ए बी सी की रचना कीजिए, जबकि ए बी पाँच सेंटीमीटर है, बी सी छः सेंटीमीटर है और सी ए सात सेंटीमीटर है, यानी हमें तीनों भुजाएं दे रखी हैं। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक लाइन खींचेंगे बी सी छः सेंटीमीटर, यानी सबसे पहले हमने बनाया बी सी छः सेंटीमीटर। अब क्या करेंगे, बिंदु बी पे प्रकार को रखेंगे। अब देखो बी ए कितना है, पाँच सेंटीमीटर है, तो प्रकार को पाँच सेंटीमीटर खोलेंगे और बिंदु बी पे रख के एक चाप लगा देंगे, ठीक है। अब इसके बाद हमें सी ए दे रखा है सात सेंटीमीटर, तो बिंदु सी पे हम प्रकार को रखेंगे, सात सेंटीमीटर खोलेंगे और एक और कट लगा देंगे। तो जहाँ पे ये कट होगा वो आ जाएगा हमारा बिंदु ए। अब ए बी को और ए सी को आपस में मिला देंगे और इस तरीके से हमारा जो त्रिभुज है वो बन जाएगा, ठीक है। तो यही सारे हमें चरण अपनाने हैं और यहाँ पे हमें प्रश्न दे रखे हैं, इनके उत्तर लिखने हैं। तो चलिए इन सभी में हम त्रिभुजों की रचना कर लेते हैं।
अब बच्चों देखो यहाँ पे पहला प्रश्न हमें दे रखा है, पाँच सेंटीमीटर भुजा वाले एक समबाहु त्रिभुज की रचना कीजिए। तो समबाहु त्रिभुज है, इसका मतलब कि इसकी तीनों भुजाएं पाँच सेंटीमीटर होंगी। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पाँच सेंटीमीटर की एक रेखा खींचेंगे, इसका नाम दे देते हैं हम ए बी। अब क्या करेंगे, प्रकार को पाँच सेंटीमीटर खोलेंगे, बिंदु ए पे रखेंगे और एक चाप यहाँ लगाएंगे, सेम फिर बिंदु बी पे रखेंगे और प्रकार पहले से ही पाँच सेंटीमीटर खुला हुआ है तो बिना हिलाए एक कट यहाँ पे और लगा देंगे और इस बिंदु का नाम रखेंगे सी और इन तीनों को आपस में मिला देंगे। तो ये बन जाएगा हमारा त्रिभुज ए बी सी। अब आपने जिस तरीके से बनाया है रचना के चरण भी वैसे ही लिखेंगे। कैसे लिखेंगे, पहले ए बी बराबर पाँच सेंटीमीटर की एक रेखा खींची। ठीक है, तो सबसे पहले आपने रेखा बनाई थी तो ये पहले पॉइंट में लिखेंगे। फिर दूसरे पॉइंट में आप क्या लिखेंगे कि ए सी बराबर पाँच सेंटीमीटर का चाप चाप लगाया। ठीक है, सेकंड पॉइंट हो जाएगा। थर्ड पॉइंट में क्या लिखेंगे, बी सी बराबर पाँच सेंटीमीटर का चाप लगाया। तो दोनों चाप लग गए। इसके बाद क्या करना है, जहाँ पे चाप लगा है वो पॉइंट सी है, तो इसके आगे क्या करेंगे, आ, तीन पॉइंट हो गए थे, चौथे पॉइंट में लिखेंगे सी को ए के साथ तथा बी के साथ मिलाया। तो सी को हमने ए के साथ भी मिला दिया और बी के साथ भी मिला दिया। पांचवें में लिखेंगे यही अभीष्ट, यही अभीष्ट त्रिभुज ए बी सी है, यानी ये वही त्रिभुज है जो हमें बनाना था। तो क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो गया। तो रचना के चरण मैंने अभी जैसे बताए हैं वैसे ही सारे क्वेश्चन में लिखने हैं, तो आगे मैं रचना के चरण नहीं बताऊंगी, बस मैं ये बता दे रही हूँ कि बनाना कैसे है। दूसरा प्रश्न है कि एक त्रिभुज डी ई एफ खींचिए जिसमें डी ई और डी एफ दोनों है चार सेंटीमीटर और ई एफ है छः सेंटीमीटर। तो हम दूसरे प्रश्न में क्या करेंगे, सबसे पहले हम बना लेते हैं ई एफ, ई और एफ कितना है, ये छः सेंटीमीटर है।
अब हम क्या करेंगे, चार सेंटीमीटर का चाप खोलेंगे, बिंदु ई पे रखेंगे और एक कट लगाएंगे, ठीक है। सेम चार सेंटीमीटर का हम चाप फिर से खोलेंगे, एफ पे रखेंगे और एक कट लगाएंगे। जहाँ पे कट होगा वो आ जाएगा बिंदु डी। डी को फिर हम ए के साथ मिलाएंगे और डी को फिर हम एफ के साथ मिलाएंगे। तो ये भी आ गया चार सेंटीमीटर और ये भी आ गया चार सेंटीमीटर, ठीक है। और रचना के चरण सेम वैसे ही लिखने हैं जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में लिखे थे, बस खाली नाम बदल जाएगा और ये संख्याएं चार छः ये वैल्यू बदल जाएगी, ठीक है। अब तीसरा प्रश्न है कि क्या एक त्रिभुज बनाना संभव है जिसकी भुजाएं तीन सेंटीमीटर, छः दशमलव दो सेंटीमीटर और पाँच सेंटीमीटर हैं। तो बच्चों आप बना के देखना इसको। पहले छः दशमलव दो सेंटीमीटर का एक रेखा खींचेंगे, फिर आप तीन सेंटीमीटर को लेके यहाँ पे कट करना और पाँच सेंटीमीटर को लेके यहाँ पे कट करोगे। अगर ये कट हो जाएगा तब तो ये त्रिभुज बन जाएगा और आप लिखेंगे हाँ यह संभव है। और अगर ये कट नहीं कट होगा, मान लो ऐसा बन गया सिक्स पॉइंट टू यहाँ पे आ गया, तीन सेंटीमीटर आपने कट लगाया यहाँ पे आया और पाँच सेंटीमीटर आपने कट लगाया वो यहाँ पे आया, तो ये तो त्रिभुज नहीं बन पाएगा। तब आप लिखेंगे कि नहीं यह संभव नहीं है, ठीक है। अब इसके बाद है चौथा प्रश्न कि एक त्रिभुज पी क्यू आर खींचिए जिसमें पी क्यू बराबर है पाँच सेंटीमीटर, क्यू आर बराबर है तीन सेंटीमीटर और आर पी बराबर है आठ सेंटीमीटर, ठीक है। तो आप करेंगे क्या, पहले आर पी बनाएंगे, आर पी आठ सेंटीमीटर। अब आप यहाँ पे तीन सेंटीमीटर स्केल खोलेंगे, क्यू आर करके यहाँ पे एक चाप लगाएंगे। उसके बाद पाँच सेंटीमीटर खोलेंगे, पी क्यू एक चाप लगाएंगे जो कि इससे सिर्फ टच करेगा, कट नहीं करेगा। ये दोनों चाप ऐसे जाएंगे, ठीक है, और इससे त्रिभुज नहीं बनेगा। तो यहाँ पे आगे हमसे पूछा भी हुआ है कि क्या इस त्रिभुज की रचना संभव है। अब क्योंकि बनेगा क्या, एक लाइन बनेगी और इसी के ऊपर दूसरी लाइन बन जाएगी, तो आप लिखेंगे नहीं, त्रिभुज की रचना संभव नहीं है, ठीक है। चौथे प्रश्न में त्रिभुज की रचना संभव नहीं है, ठीक है बच्चों। तो ये थी आज की हमारी Maths की वर्कशीट एंड I hope आप सभी को ये वर्कशीट बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.